Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम डबल कलर का ये डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए कितना सुंदर ये डिज़ाइन लग रहा है, इसको बनाना बहुत ही इजी है। केवल सीधा उल्टा बुनना जो जानते हैं वो भी इस डिज़ाइन को बहुत इजीली बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना हम सीख लेते हैं। देखिए इसके लिए हमें फंदे लेने हैं फोर के मल्टीपल में प्लस टू। तो फोर के मल्टीपल में प्लस टू करके आप अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग फंदे ले लीजिए। जैसे यहाँ पर हमने बाईस फंदे लिए हुए हैं अपनी सिलाई पर, फोर के मल्टीपल में ट्वेंटी और प्लस टू करके ट्वेंटी टू। बाईस फंदे हमने अपनी सिलाई पर लिए हैं। वाइट कलर हमने डाला है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। देखिए ये हमारे डिज़ाइन का राइट साइड है। यहाँ से देखिए हमें क्या करना है, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। देखिए दो फंदे हमने सीधे बुने, धागा आगे लाएँगे, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। फिर से दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा पीछे करके, धागा आगे करेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे बुनेंगे और इसी तरह से अपनी इस पूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे। दो फंदे सीधे और धागा पीछे कर, धागा पीछे करके दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं सबको इसी तरह से बुनना है। तो चलिए सिलाई को बुनकर हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए लास्ट में हम आ गए हैं। लास्ट में भी देखिए हमारे दोनों फंदे सीधे आए हैं। स्टार्टिंग में दोनों फंदे सीधे थे और लास्ट में भी दोनों सीधे आए हैं। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं। रॉन्ग साइड में जैसा फंदा हमें दिखाई दे रहा है हमें वैसे ही बनाना है। अब जैसे देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, आप इस तरह से भी पता लगा सकते हैं। लास्ट में हमारे दोनों फंदे सीधे आए हैं तो हमें इस, इस साइड से दोनों फंदे उल्टे बुनने हैं। देखिए दोनों फंदे हमने उल्टे बुने। इसके बाद धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। जैसे हमने राइट साइड में बुना था उससे अपोजिट यहाँ पर बुना जाएगा। वहाँ हमने पहले दो फंदे सीधे बुने थे, फिर दो फंदे उल्टे बुने थे। इस साइड से हमने दो फंदे उल्टे बुने हैं और दो फंदे फिर सीधे बुने हैं। इसी तरह से हमें अपनी इस रो को कंप्लीट कर लेना है।
देखिए लास्ट में भी हमारे दो फंदे उल्टे आ गए हैं। अब देखिए दो सलाइयाँ हमारे डिज़ाइन की यहाँ पर बन गई हैं। स्टार्टिंग की दो सलाइयाँ हमने बना ली। देखिए जिस जिस तरह से हमने ये दोनों सलाइयाँ बनाई हैं, इसी तरह से इन दोनों सलाइयों को हमें दो बार रिपीट करना है। राइट साइड से दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और रॉन्ग साइड से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। इस तरह से करके हम यहाँ पर छह सिलाई बना लेंगे। ये हमारी तीसरी सिलाई है राइट साइड से। तो चलिए इन छह सिलाइयों को बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने छह सिलाइयाँ बना ली हैं अपनी। तीन सिलाइयाँ हमने राइट साइड से बनाई, तीन सिलाइयाँ हमने रॉन्ग साइड से बनाई। अब देखिए यहाँ पर हमने अपना सेकंड कलर ज्वाइन कर लिया है। अब सेकंड कलर रेड कलर हमने यहाँ ज्वाइन किया। अब देखिए हमें क्या करना है, जो हमारे सीधे फंदे थे, देखिए पहले दो फंदे हमारे सीधे हैं, इनको तो हम स्लिप करेंगे। देखिए ये भी हमने स्लिप किया, ये भी दोनों हमने स्लिप कर लिए। जो हमारे उल्टे फंदे हैं इनको हम सीधा बुनेंगे। देखिए एक फंदा हमने सीधा बुना और दूसरा फंदा, फिर से दो फंदे स्लिप करेंगे। बस हमें ध्यान रखना है कि जो फंदे हमारे सीधे हैं, आप नीचे से देखेंगे तो ये फंदे हमारे सीधे हैं जिनको हम स्लिप कर रहे हैं, और जो उल्टे थे उनको हम सीधा बुनेंगे। पूरी सिलाई हमें इसी तरह से बनानी है ये। देखिए लास्ट में हमारे पास दो फंदे हैं, इनको हम स्लिप कर लेंगे। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं। रॉन्ग साइड में रेड कलर से ये हमारी दूसरी सिलाई है। हमें छः छः सिलाइयाँ बनानी है एक कलर से। छः सिलाई हमने वाइट से बनाई, अब छः सिलाई हम रेड कलर से बनाएंगे। तो देखिए फिर से इन फंदों को स्लिप करेंगे। ये दोनों फंदे हमने स्लिप किए, रेड फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए दोनों रेड फंदे हमने उल्टे बुने, फिर से दो फंदों को स्लिप करेंगे, रेड फंदों को उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे और इसी तरह से अपनी इस पूरी सिलाई को हम कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए, पूरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं हम रेड कलर से अपनी तीसरी सिलाई में। इसमें सारे फंदे हमें सीधे बुनने हैं। तो देखिए, जो हमने स्लिप किए थे, इन फंदों को भी हम सीधा बुन लेंगे। ये पूरी हमारी सीधी सिलाई रहेगी। इसमें हमें एक भी फंदा स्लिप नहीं करना है, कोई फंदा उल्टा नहीं बुनना है। ये देखिए, थर्ड सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है रेड कलर के साथ। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं अब। रॉन्ग साइड में अब देखिए हम फोर्थ सिलाई में हैं। इसको हमें कैसे बुनना है? आप नीचे देखिए, यहाँ पर हमारे जो व्हाइट कलर के फंदे हैं, नीचे आप व्हाइट कलर के फंदे देखेंगे। आप देखेंगे कि ये हमारे उल्टे हैं। इनको तो जो जैसे हमारे ये नीचे वाले फंदे हैं, उससे अपोजिट हमें बनाने हैं। तो नीचे वाले फंदे हमारे शुरू के दो उल्टे हैं तो इस बार हम इनको सीधा बनाएँगे। दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, धागा आगे लाएँगे, अब दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब फिर से हमें यही करना है, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। तो धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए लास्ट के हमारे दो फंदे सीधे आ गए हैं। अब ये यहाँ पर हमारी चौथी सिलाई रेड कलर के साथ कंप्लीट हो गई है। अब आ गए हैं हम राइट साइड में पांचवी सिलाई में। राइट साइड पांचवी सिलाई, फिर से हम यही करेंगे, जैसे फंदे हमें दिखाई देंगे इस तरह से बुनेंगे। तो देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, इनको हम उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे।
देखिए, सीधा उल्टा बुनते हुए हम इस डिज़ाइन को बना रहे हैं। बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये। बस हमें इसमें फंदों को सही तरीके से इसमें चेंज करना है, सीधे के ऊपर उल्टा, उल्टे के ऊपर सीधा, और ये डिज़ाइन हमारा बनता जाएगा। ये देखिए, राइट साइड से ये पांचवी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं छठी सिलाई के लिए। रॉन्ग साइड सिक्स रो में देखिए दो फंदे हमारे स्टार्टिंग के सीधे हैं तो इनको हम सीधा ही बुन लेंगे। धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। अब ये देखिए छठी सिलाई हमारी रेड कलर के साथ कंप्लीट हो गई है। आप इनको गिनेंगे अगर, ये देखिए इन सिलाइयों को अगर आप गिनेंगे तो ये आपको छः सिलाइयाँ मिलेंगी। अब फिर से हम अपने वाइट कलर का यूज़ करेंगे और छः सिलाइयाँ अब हमें वाइट कलर से बनानी है। तो देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे हमारे पास उल्टे हैं, तो इस बार अब हम इन्हें सीधा बुनेंगे वाइट कलर के साथ। देखिए एक फंदा हमने सीधा बुना, ये दूसरा फंदा हमने सीधा बुना। अब जो ये सीधे फंदे हैं इन दोनों को हम स्लिप करेंगे जैसे हमने पहले किया था, सीधे फंदों को स्लिप किया था और उल्टे फंदों को सीधा बुना था। इसी तरह से हमें इसमें करना है। जब भी हम इस अपने कलर को चेंज करेंगे, यहाँ पर ऊन का कलर जब भी हम चेंज करेंगे, जैसे हमने पहले वाइट से रेड किया था तब भी हमने इसी तरह से बुना था, और अब हम रेड से वाइट करेंगे तो भी इसी तरह से बुनेंगे। जो सीधे फंदे हैं उनको स्लिप करते जाएंगे और जो उल्टे फंदे हैं उनको सीधा बुनते जाएंगे। ये देखिए पूरी रो हमारी इसी तरह से कंप्लीट हो गई है। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं। रॉन्ग साइड में भी हम यही करेंगे, वाइट फंदों को उल्टा बुनेंगे। जैसे फंदे हमें दिखाई देते हैं हमें वैसे बुनना है इस डिज़ाइन में। देखिए वाइट फंदे हमने उल्टे बुने, रेड फंदों को स्लिप करेंगे, फिर वाइट फंदों को उल्टा बुनेंगे।
इसी तरह से पूरी सिलाई हम बनाते जाएँगे। देखिए वाइट सिलाई हम पहले बना चुके हैं इस तरीके की, लेकिन क्योंकि यहाँ पर हम रेड कलर से वाइट कलर को चेंज कर रहे हैं, इसलिए मैं आपको एक बार दोबारा से बता रही हूँ। ये देखिए, दो सिलाइयाँ हमारी वाइट कलर से कंप्लीट हो गई हैं। अब तीसरी सिलाई में आ गए हैं। तीसरी सिलाई को हमें पूरे सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सारे फंदों को इसमें हम सीधा बुनेंगे। देखिए, इसी तरह से हमने रेड कलर में भी किया था। तीसरी सिलाई हमने पूरी सीधी बुनकर कंप्लीट की थी। ये देखिए, पूरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाते हैं हम रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में अब आप देखिए, नीचे से अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर रेड कलर के फंदे हमारे सीधे हैं। अगर रेड कलर के फंदे सीधे हैं तो हमारे वाइट कलर के फंदे उल्टे रहेंगे। तो स्टार्टिंग के दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड लाएँगे, दो फंदे उल्टे। अब देखिए हम फोर्थ सिलाई में अपनी वाइट कलर से हम ये फोर्थ सिलाई बना रहे हैं, चौथी सिलाई है। जी, चौथी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई, राइट साइड में आ जाते हैं। देखिए अब हमारा डिज़ाइन दिखना शुरू हो गया है। अब हमें फिर से यही करना है। अब देखिए स्टार्टिंग में हमारे दो फंदे सीधे हैं तो हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे।
ये देखिए पांचवी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं छठी सिलाई के लिए। दो फंदे उल्टे बुनेंगे इस बार हम, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे। ये देखिए छठी सिलाई भी हमारी वाइट कलर के साथ कंप्लीट हो गई। अब देखिए दो बार मैंने आपको ये रिपीट करके बता दिया, रेड कलर से भी और वाइट कलर से भी। नीचे हमें अपनी जो फर्स्ट कलर है उसका यूज़ करना है, उसके बाद सेकंड कलर लगाएंगे, छह सिलाइयाँ उससे बनाएंगे, फिर से हम कलर का यूज़ करेंगे और छह सिलाइयाँ उससे बनाएंगे। तो इस तरह से बार बार रिपीट करते जाएंगे तो ये डिज़ाइन हमारा बनता जाएगा। देखिए कितना इजी है ये बनाने में और देखिए आप कितना सुंदर लग रहा है ये। ये देखिए कितना सुंदर ये डिज़ाइन लग रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको डाल सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। Thank you.